कहते हैं कि कला कभी मोहताज नहीं होती और ना कभी उम्र। बंदिशें कला और कलाकारों को संवारने के अनूठा हुनर के मालिक और विजन के MD रविंद्र सिंह से हमारे संवाददाता राम अनुज भट्ट ने खास बातचीत की। सुनिए उनकी तरफ से क्या कुछ कहा गया।
जरूरतमंदों के लिए अक्सर कई हाथ पड़ते हैं, उसमें से एक हाथ जो है आर विजन के MD रविंद्र सिंह जी का है। उनसे जानेंगे कि आखिर वो कैसे उन जरूरतमंदों की मदद करते हैं, चैरिटी करते हैं और क्या इनका लक्ष्य है। आ, सर आपका स्वागत है Jantantra tv में। क्या कुछ लक्ष्य है आपका, क्योंकि आखिर आपने बताया कि भाई चैरिटी करते हैं आप, किस लिए, क्या कारण?
सिंगिंग मेरा पैशन है, मेरी हॉबी है और इस सिंगिंग के माध्यम से, संगीत के माध्यम से अगर मैं कुछ चैरिटी करके अपने समाज का, देश का कुछ भला कर सकता हूँ तो ये मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य होगा। और मैं कोशिश करता हूँ कि चैरिटी शो करके लोगों की हेल्प की जाए, दान पुण्य किया जाए। और बाकी आर विजन हमारी जो कंपनी है, प्रोडक्शन हाउस, प्रोडक्शन हाउस है, फिल्म प्रोडक्शन हाउस है, उसमें हम न्यू सिंगिंग टैलेंट्स को ब्रेक देते हैं, हम इवन म्यूजिक डायरेक्टर्स को ब्रेक देते हैं, आर्टिस्ट को ब्रेक देते हैं। और हमारा शुरू से मोटो रहा है कि हम जो अपकमिंग टैलेंट्स हैं, न्यू टैलेंट्स हैं, उनको ब्रेक दें।
सर, पर वहीं अगर बात की जाए कि न्यू कमर्स को ब्रेक देने के लिए लोग झिझकते हैं, लॉस में सोचते हैं कि लॉस हो जाएगा, उसके बावजूद भी ये सब करते हैं आप।
न्यू कमर्स के साथ कमर्स न्यू कमर्स के साथ सबसे बड़ी सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट ये है कि वो लोग आप जैसा उनको गाइड करेंगे वो आपके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं और आपको और उनके अंदर सिंस they are new और उनके अंदर नया टैलेंट होता है as compare to you know establish artist. I can मैं एग्री करता हूँ कि एस्टैब्लिश आर्टिस्ट एक्सपीरियंस आर्टिस्ट होते हैं और बहुत जल्दी जो आप किसी भी तरह का रोल समझाएंगे समझ जाते हैं।
सर वहीं अगर बात की जाए कि आप चैरिटी भी करते हैं, कोविड का पेंडेमिक रहा, बहुत सबके लिए बड़ा दुखदाई था, क्या उस समय आखिर किस तरीके का माहौल रहा, क्योंकि लोगों ने आपसे मदद की भी गुहार लगाई, आपने भी आ, क्या कुछ रहा?
कोविड के टाइम में जब ऐसा टाइम था जब घर से बिल्कुल बाहर निकलना अलाउड नहीं था, तो मैं शाम को क्या करता था, अपने घर के घर के साथ ही आ, अपना एक मेरा स्पीकर है बहुत अच्छा, मैं एक घंटा शाम को अपने घर के बाहर यानी मैं संगीत से लोगों को एंटरटेन करता था। लोग घर में रह कर के बड़े परेशान हो गए थे, बड़े दुखी हो गए थे। तो जब मैं शाम को एक घंटा रोज गाता था नीचे खड़े होकर, और ऊपर से लोग बालकनी से बड़ा मुझे अप्रिशिएट करते थे, तो वो मैंने टाइम देखा कि लोगों को बहुत अच्छा लगा और मुझे भी अच्छा लगा, मैंने कुछ लोगों के लिए अच्छा काम किया।
उस दौर का कोई गाना ऐसा हो जिससे आप जो है लोगों को मोटिवेशन किया है, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये थी कि उस समय का दौरान जो लोगों की स्थितियां थी, जो चहल पहल थी, जिस तरीके का पूरा वातावरण था, उसको देख कोई गाना ऐसा जिसको आपने मोटिवेट किया हो लोगों को?
एक्चुअली मेरे अपने गाने काफ़ी निकले, पर कोई गाना जब तक आपका हिट नहीं होता, पॉपुलर नहीं होता, तो लोग इतना ज़्यादा उस सिंगर को पहचानते नहीं हैं। मैंने न्यू कंपोजिशन काफ़ी रिलीज़ किए हैं, बट कुछ गाने फिल्मी गाने, पुराने गाने जो बहुत मोटिवेशनल हैं, जैसे वो है, हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो।
ये थे रविंद्र सिंह जी ने साफ तौर पर कहा कि चाहे कोई भी समय हो, संघर्ष हमेशा बड़ा होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे देश के अंदर जो पेंडेमिक रहा उसके अंदर भी उन्होंने काफ़ी मदद की लोगों की। लोग इनको आज भी उसी तरीके से प्यार करते हैं जिससे उस कोविड समय के अंदर जो चैरिटी के साथ साथ जो तमाम लोगों को वो एक मोटिवेशन देते थे। कैमरा शैलेश पांडे के साथ रामनुज भट्ट, Jantantra tv, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app available on Google Play and App Store. Download it now.